पूर्विदेश मंत्री सुश्मस्वराज का दिल्ली के एंस में निधन हो गया सर्चट वर्ष की उम्र में दुनिया को अलविदा कह गई दिल का दोरा पढ़ने की वज़े से उन्हें अस्पताल ने भरती कराया गया था जहां कुछ समय इलाज के बाद डॉक्टर्स ने उन्हें म्रद घोशित कर दिया डॉक्टर्स ने मौत की वज़े कार्डेक अरेस्ट बताई पिछले काफी समय से सुष्मा बिमार चल रही थी, 2016 में किड्नी फेल होने के कारण उन्हें डाइलेसिस पर रखा गया था और उसके बाद किड्नी ट्रांस्प्लांट भी किया गया था सुष्मा मदु में इसे भी पीड़ित थी, सूत्रों के मताबिक हार्ट अटाक के बाद उन्हें एम्स लाया गया था, जहां कुस जॉक्टर्स की निग्रानी में उनका इलाज चल रहा था लंबे समय से चल रही बिमारी के कारण होने 2019 का चुनाव भी नहीं लड़ा था, साल 1977 में सुष्मा सबसे कम उम्र की राजमंत्री बनी थी, मंगलवार शाम को लोगसभा में जमुकश्मीर में आर्टिकल 370, खत्म और राज का पुनरगटन होने पर सुष्मा स्वराज ने ट्वीट करते हुए प्रधान मंत्री नरेन मोदी को बधाई दी, ट्वीट में लिखा था प्रधान मंत्री जी आपका हार्दिक अभिनंदन, मैं अपने जीवन में इस दिन को देखने की प्रतीक्षा कर रही थी, भले ही शुष्मा स्वराज जी आज हमारे बीच नहीं है, लेकिन उनके व्यक्तित्व को भारत की राजनीती में हमेशा याद रखा जाएगा.